हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान लखनऊ नर्स भर्ती 2024। दोस्तों, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान लखनऊ की तरफ से 851 पदों पर nursing officer, male female, MLT, OT, CSSD, paramedical staff, इसके अलावा various group B and group C position पर परमानेंट भर्ती निकाली गई है। नर्सिंग के लिए दोस्तों बता दें तो 21 अप्रैल यहाँ पे लास्ट डेट रखी गई थी। नर्सिंग में टोटल कितने फॉर्म भरे गए हैं इसकी जानकारी देंगे, साथ ही नर्सिंग का Expected Exam Date क्या होगा इसकी जानकारी देंगे। इसके अलावा अभी जो ग्रुप सी की वैकेंसी है उसकी ऑनलाइन चल रही है। ग्रुप सी के लिए 1 मई तक फॉर्म भर सकती हो। बाकी group B and group C की जो पोजीशन थी 27 अप्रैल इसकी लास्ट डेट थी, तो दो वैकेंसियों के लिए लास्ट डेट यहाँ पे जा चुकी है नर्सिंग के लिए और इसके अलावा group B and group C के लिए। अभी जो ग्रुप सी की वैकेंसी है उसके लिए ऑनलाइन चल रही है और अगर आप लोग ग्रुप सी के लिए फॉर्म भरने वाले हो तो आप लोग 1 मई तक फॉर्म भर सकते हो। देखिए, बहुत सारे पोजीशन पर वैकेंसी है, जैसा कि आप लोग नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है, इसके अलावा ग्रुप बी की वैकेंसी है, ग्रुप सी की वैकेंसी है, तो बहुत सारे पोजीशन पर वैकेंसी है। तो सभी का एक साथ एग्जाम होगा या एक एक करके एग्जाम होगा? अगर एक एक करके एग्जाम होगा तो सबसे पहले किस पोजीशन का एग्जाम होगा? अगर सबसे पहले नर्सिंग ऑफिसर का एग्जाम होगा तो बाकी सभी पोजीशन का, बाकी जैसे एमएलटी है, पैरामेडिकल, ओटी असिस्टेंट, इसका एग्जाम कब होगा और Expected Exam Date की जानकारी देंगे। फॉर्म जो है नर्सिंग ऑफिसर में कितने भरे गए हैं इसकी भी जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए आपको लेके चलते हैं। सबसे पहले दोस्तों डॉक्टर राम मनोहर लोहिया आयुर्विज्ञान संस्थान के वेबसाइट पर बात करेंगे 2 से 3 नई अपडेट के बारे में। देखिए दोस्तों, आपको जाना है गूगल सर्च बॉक्स पर, आपको सर्च करना है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। जैसे आप लोग सर्च करोगे दोस्तों इस तरीके से नई पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगी, doctor Ram Manohar Lohia institute of medical sciences. यहाँ पे नीचे आइए तो ये देख सकते हैं वेबसाइट है, रिक्रूटमेंट वाले ऑप्शन पे जाके अभी फ़िलहाल 1 मई तक ग्रुप सी के लिए फॉर्म भर सकते हैं। जस्ट नंबर थर्ड देखिए, नंबर फोर्थ देखिए, लेटेस्ट न्यूज, इस पे आप लोग क्लिक करिए। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो group B and group C के लिए विज्ञापन मिल जाएगी। ग्रुप सी के लिए आपको विज्ञापन मिल जाएगी अलग से और नर्सिंग ऑफिसर के, नर्सिंग ऑफिसर के लिए अलग से आपको विज्ञापन मिल जाएगी। अभी मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले यहाँ पर देखिए नर्सिंग ऑफिसर के लिए आपको जो है पीडीएफ मिल जाएगी। तो नर्सिंग ऑफिसर के लिए आप लोग देखोगे तो 665 वैकेंसी है। नर्सिंग ऑफिसर के लिए काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, ज़बरदस्त वैकेंसी है।
और अगर हम बात करते हैं नर्सिंग ऑफिसर के लिए कितने फॉर्म भरे गए हैं, उससे पहले लेवल सेवन के तहत आपको सैलरी मिलेगी और छः सौ पैंसठ वैकेंसी है नर्सिंग ऑफिसर के लिए। इसमें दोस्तों कितने फॉर्म भरे गए हैं, तो इसमें दोस्तों अगर हम बात करते हैं तो 95,000 प्लस यहाँ पे फॉर्म जो है भरे गए हैं। जी हाँ, ऑल इंडिया लेवल पर फॉर्म भरे गए हैं, पूरे भारत से फॉर्म भरा गया है। 95,000 प्लस यहाँ पे फॉर्म जो है नर्सिंग ऑफिसर के लिए भरे गए हैं। सबसे पहले नर्सिंग ऑफिसर का ही एग्जाम होगा, एक साथ जो है एग्जाम नहीं होगा। मैं फिर आपको बता देता हूँ, क्योंकि यूपी में बहुत सारे यहाँ पे पेपर लीक हो चुके हैं, इसी वजह से अभी जो है बता दूँ तो एक ही पोजीशन का सबसे पहले एग्जाम होगा नर्सिंग ऑफिसर का। नर्सिंग ऑफिसर का जब एग्जाम होगा तो एक ही दिन में दोस्तों एग्जाम होगा, वन डेज आप लोगों का एग्जाम होगा। मिनिमम दो शिफ्ट में जो है आप लोगों का एग्जाम यहाँ पे होने वाला है। तो दो शिफ्ट में एग्जाम होगा और वन डेज यहाँ पे एक ही दिन में आप लोगों का एग्जाम होगा और यूपी में ही एग्जाम सेंटर यहाँ पे बनाए जाएंगे। पेपर लीक की वजह से ही यूपी में ही एग्जाम सेंटर यहाँ पे बनाए जाएंगे और टोटल जो है पंद्रह शहरों में एग्जाम हो सकता है। क्लियर है, यूपी में एग्जाम होगा और यूपी में पंद्रह शहरों में एग्जाम हो सकता है। ऑनलाइन बिल्कुल एग्जाम होगा, कंफर्म है। एग्जाम का लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश रहेगा। सबसे पहले नर्सिंग ऑफिसर का ही एग्जाम होगा। क्लियर है, मैंने नर्सिंग ऑफिसर के बारे में सारी जानकारी दे दी है। नर्सिंग ऑफिसर के लिए लास्ट डेट यहाँ पे 21 अप्रैल था और नर्सिंग ऑफिसर में 95,000 प्लस फॉर्म भरे गए हैं। अभी देखिए group B and group C, तो group B and group C के लिए लास्ट डेट यहाँ पे 27 अप्रैल रखा गया था। अब इसमें कितने फॉर्म भरे गए हैं अभी इसकी अपडेट नहीं मिली है। जैसे ही आरटीआई के थ्रू अपडेट मिल जाएगी, इसमें कितने फॉर्म भरे गए हैं मैं अपडेट कर दूंगा। चलिए इसमें देखते हैं कौन कौन से पोजीशन है और फिर इसका एग्जाम कब होगा, इसकी भी जानकारी देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए टेन पोजीशन है। एमएलटी की vacancy, technical officer, biomedical, junior physiotherapist की वैकेंसी, जूनियर ओटी की वैकेंसी, टेक्नीशियन रेडियोथेरेपी की vacancy, technician radiology, technical assistant ENT, ophthalmic technician grade first, dietitian और टेक्निकल ऑफिसर परफ्यूजन। ये वैकेंसी जो है इसका एग्जाम नर्सिंग ऑफिसर के बाद में होगा। क्लियर हो चुका है? जी हाँ। अभी एग्जाम डेट की जानकारी मैं दूंगा, Expected Exam Date की जानकारी दूंगा, किस महीने एग्जाम होगा, वेट करिए। और लास्ट में दोस्तों ग्रुप सी की जो वैकेंसी है जिसके लिए लास्ट डेट यहाँ पे एक मई रखी गई है, इसका एग्जाम बाद में होगा। अब इसमें कौन कौन से पोजीशन है देख लेते हैं। इसके बाद बात करेंगे एक एक करके एग्जाम डेट के बारे में।
तो अभी यहाँ पे देखिए बहुत सारे पोजीशंस है। सी एस एस डी असिस्टेंट की वैकेंसी है ग्रुप सी में, वर्कशॉप टेक्नीशियन की वैकेंसी है और डेंटल टेक्नीशियन की vacancy, junior medical record officer की vacancy, technician nuclear medical technologist की वैकेंसीज है, ओटी असिस्टेंट की यहाँ पे वैकेंसी है। तो ये जो वैकेंसी है इसका एग्जाम दोस्तों बाद में होगा। सबसे पहले एग्जाम होगा नर्सिंग ऑफिसर का, और नर्सिंग ऑफिसर का एग्जाम जो है जून में होगा, ये बिल्कुल कंफर्म है, और 21 जून से पहले आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। क्लियर है, क्योंकि बहुत सारे एग्ज़ाम जो है जून में होगा तो आगे पीछे एग्ज़ाम होगा। 21 जून तक नर्सिंग ऑफिसर का एग्ज़ाम हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों जुलाई में एग्ज़ाम होगा group B and group C position के लिए। तो अगर हम बात करते हैं तो नर्सिंग ऑफिसर के लिए 21 जून तक एग्ज़ाम हो जाएगा। लेवल सेवन के तहत सैलरी मिलेगी। यूपी में ही एग्ज़ाम होगा और उत्तर प्रदेश के टोटल पंद्रह शहरों में एग्ज़ाम होगा। क्लियर है? जी हाँ। इसके अलावा मैंने आपको बता दिया है कि 95,000 प्लस यहाँ पे फॉर्म जो है नर्सिंग ऑफिसर के लिए भरे गए हैं। इसके अलावा group B and group C के लिए 27 अप्रैल यहाँ पे लास्ट डेट थी। आरटीआई फाइल कर दिया गया है। जैसे आरटीआई की अपडेट मिल जाएगी मैं आपको बता दूंगा कितने फॉर्म इसमें भरे गए हैं। लेकिन group B and group C की जो पोजीशन है और जो ग्रुप सी की पोजीशन है, तो group B and group C and group C position, ये जो दोनों विज्ञापन है इसका एग्जाम एक साथ होगा। लेकिन सबसे पहले नर्सिंग ऑफिसर का एग्जाम होगा और नर्सिंग ऑफिसर का एग्जाम जून में होगा, बाकी सभी पोजीशन का एग्जाम जुलाई में होगा। Clear, no doubt. Thank you दोस्तों, मैंने आपको सारी अपडेट दे दी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।